Hello my dear students, welcome to my channel Alpha Knowledge Box. इस वीडियो में आज हम क्लास फाइव EVS के एनुअल एग्ज़ाम के एक सैम्पल क्वेश्चन पेपर को डिस्कस करने वाले हैं और ये क्वेश्चन पेपर kendriya vidyalaya के स्टूडेंट्स के लिए है। क्वेश्चन पेपर 40 मार्क्स का होगा और सबसे पहले होगा identify the given pictures. Choose the correct option में फर्स्ट क्वेश्चन है what is the full form of N B A. N B A की ये एक पिक्चर है। पहला ऑप्शन है नागपाड़ा बास्केटबॉल अथॉरिटी, दूसरा ऑप्शन है नागपाड़ा बास्केटबॉल एसोसिएशन, तीसरा ऑप्शन है नेशनल बास्केटबॉल अथॉरिटी और चौथा ऑप्शन है nation basketball association. Correct answer है बी नागपाड़ा बास्केटबॉल एसोसिएशन और ये नागपाड़ा बास्केटबॉल एसोसिएशन की एक पिक्चर है। क्वेश्चन नंबर थ्री है from which natural calamity does the boy try to save his life. किस तरह की नेचुरल क्लाइमिटी में ये बॉय अपनी लाइफ को सेव करने की कोशिश करता है? फर्स्ट अर्थक्वेक, दूसरा सुनामी, तीसरा फ्लड और चौथा स्टॉर्म। इसका करेक्ट ऑप्शन है ए अर्थक्वेक। क्वेश्चन नंबर फोर है we play this instrument by blowing air. इस इंस्ट्रूमेंट को हम हवा फूंक कर बजाते हैं। पहला है टेबल, दूसरा फ्लूट, तीसरा गिटार और चौथा ड्रम। ये है फ्लूट यानी बांसुरी। क्वेश्चन नंबर फाइव है identify the instrument use to listen the heart beat. इस इंस्ट्रूमेंट को आइडेंटिफाई करना है जिसका यूज़ हार्ट बीट को सुनने के लिए किया जाता है। फर्स्ट स्टेप है स्टेथोस्कोप, दूसरा है माइक्रोस्कोप, तीसरा थर्मामीटर और चौथा नन ऑफ these. तो ये इंस्ट्रूमेंट है स्टेथोस्कोप। क्वेश्चन नंबर सिक्स है the process of breathing in is called. इस तरह से सांस लेने की प्रोसेस को बोलते हैं exhalation, oxygen, inhalation and air. Correct option है सी इनहेलेशन। क्वेश्चन नंबर सेवन है what is the name of Gandhi ji ashram. ये गांधी जी का आश्रम है। पहला ऑप्शन साबरमती, दूसरा शारदा, तीसरा हीरामती और चौथा नन ऑफ these. इनके आश्रम का नाम था Sabarmati. Question number eight, to which state Suryamani belongs. Suryamani किस स्टेट को बिलोंग करता था? फर्स्ट चंडीगढ़, दूसरा ओडिशा, तीसरा झारखंड और चौथा मिजोरम। सूर्यमणि झारखंड को बिलोंग करता था। क्वेश्चन नंबर नाइन है farmers in earlier times kept which leaves near seeds to protect them from insects. पहले के टाइम में फार्मर्स किस लीव्स को सीड के पास रखते थे उसे प्रोटेक्ट करने के लिए? ये लीफ का पिक्चर बना हुआ है। पहला है नीम, दूसरा बैंयान, तीसरा पाइन और चौथा है मैंगो। तो फार्मर्स सीड को प्रोटेक्ट करने के लिए नीम की लीफ को रखते थे। क्वेश्चन नंबर टेन है which of the following is a cold desert. ये कौन सा डेजर्ट है इसे आइडेंटिफाई करना है। लद्दाख, श्रीनगर, राजस्थान या सहारा। तो ये पिक्चर है लद्दाख की।
अगला सेक्शन है आइडेंटिफिकेशन एंड क्लासिफिकेशन। यहाँ पर very short answer type question में क्वेश्चन नंबर 11 है, vehicles stop at the dash for filling fuels. यहाँ पर हो जाएगा petrol pump. Question number 12, which disease can be inherited from parents to their childrens. यहाँ पर आप लिख सकते हैं diabetes. Question number 13, what job do you like to take up when you grow up. आप लिख सकते हैं डॉक्टर, टीचर्स या आप जो भी बनना चाहते हैं। Question number 14, which programme has the government taken to eradicate polio. ये हो जाएगा pulse polio. Question number 15 है, which is a water related natural calamities. यहाँ पर आप फ्लड लिख सकते हैं या फिर tsunami. Short answer type question में क्वेश्चन नंबर 16 है, suggest two ways to save petrol. Petrol को सेव करने के दो वेज बताइए। यहाँ पर पहला आप लिख सकते हैं switch off engine at red light और दूसरा use car pool etcetera. Question number 17 है, what do you call mother's brother. Mother के ब्रदर को आप क्या कहेंगे और फादर्स सिस्टर को, तो मदर के ब्रदर्स को कहते हैं मामा और फादर के सिस्टर को बोलते हैं बुआ। क्वेश्चन नंबर 18 है, name two games which play as an individual and as a team. दो गेम्स के नेम बताने हैं जो आप इंडिविजुअल खेलते हैं और टीम के साथ खेलते हैं। यहाँ पर आप लिख सकते हैं पहला चेस और लूडो और दूसरा लिख सकते हैं हॉकी और क्रिकेट। ये गेम इंडिविजुअल्स के एग्जाम्पल्स हैं और ये दोनों गेम टीम के एग्जाम्पल्स हैं। क्वेश्चन नंबर 19 है, read the bar chart carefully and answer the following question. Change in fuel use over 20 years. यहाँ पर फ्यूल में 20 ईयर्स में क्या चेंजेस हुए हैं उसके लिए ये बार डायग्राम दिखाए गए हैं। यहाँ पर शो किया गया है how many houses of the 100 use it और यहाँ पर दिखाया गया है ईयर्स। 1976 में ये बार शो कर रहा है कि 84% उपले और वुड का यूज़ किया गया है। ये शो कर रहा है 10% एलपीजी और केरोसिन का यूज़ किया गया है। ये शो कर रहा है 5% कोल का यूज़ किया गया है और ये शो कर रहा है 1% इलेक्ट्रिसिटी का यूज़ किया गया है। 1996 के बारे में देखिए उपले और वुड का यूज़ 75% किया गया है, 18% एलपीजी और केरोसिन का यूज़ किया गया है, 2% कोल का यूज़ किया गया है और 5% इलेक्ट्रिसिटी का यूज़ किया गया है। यहाँ पर पहला क्वेश्चन पूछा गया है, in year 1976 out of 100 how many houses use to उपले एंड वुड्स। 1976 में ये बार उपले और वुड के यूज़ को बता रहा है जो कि 84% है। फर्स्ट का आंसर हो जाएगा 84। सेकंड क्वेश्चन है, which was the fuel use the least in 1976। 1976 में सबसे कम इलेक्ट्रिसिटी का यूज़ किया गया है। आंसर हो जाएगा इलेक्ट्रिसिटी। क्वेश्चन नंबर 3 है, out of 100 how many houses were using electricity in 1996। 1996 में इलेक्ट्रिसिटी यूज़ की गई है 5%। 3 का आंसर हो जाएगा 5। यहाँ पर 4 नंबर का क्वेश्चन है, which fuel was use the least in 1996, what percentage of houses used in the year 1976।
1996 में सबसे कम कौन सा फ्यूल यूज़ किया गया है और उसे 1976 में कितना यूज़ किया गया है? 1996 में सब 1996 में सबसे कम यूज़ होने वाला फ्यूल है कोल और इसे 1976 में यूज़ किया गया है 5%। फोर का आंसर हो जाएगा कोल और 5%। अगला सेक्शन है discovery of facts, very short answer type question. Answer the following question. Question number 20, which is the main crop of jhum farming? Jhum farming की मेन क्रॉप है rice. Question number 21, which sea is close to the state of Odisha? कौन सा सी ओडिशा स्टेट से क्लोज है या जुड़ा हुआ है? ये है Bay of Bengal. Question number 22, name a place famous for boat housing. Boat housing के लिए फेमस है कश्मीर और Kerala. Question number 23, name two things made of bamboo. Bamboo से बनने वाली दो चीज़ों के नाम लिखिए। पहला है कंटेनर और दूसरा है फेंसिंग। क्वेश्चन नंबर 24 है, name two special type of foods made on festival that you celebrate. यहाँ पर किसी भी फूड का आप नाम लिख सकते हैं। यहाँ पर मैंने लिखा है खीर और हलवा। क्वेश्चन नंबर 25 है, name two characteristic that a person can inherit. यहाँ पर आप लिख सकते हैं a person can inherit colours, disease और शेप्स। क्वेश्चन नंबर 26 है, what do you mean by deforestation. Deforestation का क्या मतलब है? आंसर हो जाएगा cutting of trees for personal public use is called a deforestation. Public use के लिए या इंडिविजुअल यूज़ के लिए जब ट्रीज को काटा जाता है तो उसे डिफॉरेस्टेशन कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 27 है, write full form of LPG और सीएनजी। एलपीजी का फुल फॉर्म है लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस और सीएनजी का फुल फॉर्म है compressed natural gas. Question number 28, this is the last question of the paper. Question है, write in brief about the right Forest Act 2007, what can you do to protect your environment? Answer हो जाएगा, this is an act to recognise and vest the forest rights and occupation in forest land in forest dwelling, scheduled tribes and other traditional forest dwellers who have been residing in such forest for generations. We do not cut trees and plants new sapling to grow the plants. कुछ इसी तरह का क्वेश्चन पेपर आपसे भी पूछा जा सकता है। इस वीडियो को देखने के साथ साथ आपको जो भी सिलेबस दिया गया है उसे अच्छी तरह से तैयार करिए। This is the end of video. Thanks for watching.